नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं GOTOonline। तो एटीएम कार्ड को लेकर के बहुत सारे भाइयों के माइंड में कुछ डाउट रहते हैं। जैसे कुछ भाई कमेंट करते हैं कि हमारा एटीएम कार्ड आ गया है और हमने उसका पिन नहीं बनाया है, तो क्या हमारा annual charge katega। कुछ भाई कमेंट करते हैं कि हमारा एटीएम कार्ड आ गया है और हमने उसका पिन भी बना लिया है, लेकिन हम उससे कोई ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं, तो क्या हमारा annual charge katega। और कुछ भाई कमेंट करते हैं कि हमारा गलती से जो है दूसरा एटीएम कार्ड आ गया है, यानी हमारे पास दो एटीएम कार्ड हो गए हैं, तो क्या हमारा annual charge दोनों का कटेगा या फिर एक का। तो एटीएम कार्ड को लेकर के बहुत सारे भाइयों के माइंड में कुछ डाउट रहते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं एटीएम चार्ज को लेकर के जितने भी डाउट हैं वो सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट की। यानी अगर आपका खाता प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट है, यानी छोटा खाता है, और कुछ भाई उसको जीरो बैलेंस वाला भी खाता बोलते हैं, तो अगर इस तरह का खाता है आपका और किसी भी बैंक में है तो आपके एटीएम कार्ड जो है फ्री रहते हैं, चाहे आपके पास में एक एटीएम कार्ड हो या फिर दो हो, यानी सारे एटीएम कार्ड फ्री होंगे, उनका कोई annual charge आपको नहीं देना है। चाहे आपने पिन बनाया है, नहीं बनाया है, ट्रांजैक्शन करते हैं नहीं करते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो फ्री होते हैं। अब बात करते हैं नॉर्मल सेविंग अकाउंट की। तो अगर आपका नॉर्मल सेविंग अकाउंट है और वो किसी भी बैंक का है, तो देखिए अगर आपके पास में एटीएम कार्ड आ गया है और आपने उसका पिन नहीं बनाया है तो भी आपका annual charge katega। और आपने पिन बना लिया है और आप ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं फिर भी आपका annual charge katega, क्योंकि एटीएम कार्ड हर समय एक्टिव रहता है। जब तक आप उसको ब्लॉक नहीं करोगे तब तक आपको annual charge देना होगा। अब बात करते हैं अगर आपके पास में गलती से या फिर आपने जानबूझ के दो एटीएम कार्ड जो है ऑर्डर कर दिए हैं और दोनों एटीएम कार्ड आपको रिसीव हो गए हैं, तो मैं आपको बता दूं दोनों एटीएम कार्ड का annual charge आपको देना होगा। अगर एटीएम कार्ड के चार्ज से आपको बचना है तो उसका एक ही तरीका है, आप अपना कार्ड जो है ब्लॉक कर दीजिए और आपको कार्ड जो है टेम्परेरी ब्लॉक करना है, क्योंकि कभी भी आपको भविष्य में ज़रूरत पड़ती है तो टेम्परेरी कार्ड को आप बैंक जा कर के अनब्लॉक भी करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और एटीएम कार्ड की आज के समय में ज़रूरत ही कहाँ पड़ती है, एक बार यूपीआई पिन बनाने के बाद में आप एटीएम कार्ड को ब्लॉक कर सकते हो। और कुछ बैंक हैं तो यूपीआई पिन बनाने की सुविधा जो है आधार से भी दे रही हैं, आधार से भी यूपीआई पिन बना सकते हो। कुछ बैंक हैं वर्चुअल कार्ड दे रही हैं और वर्चुअल कार्ड जो है फ्री होता है, उसका कोई चार्ज नहीं होता है, तो वर्चुअल कार्ड की सहायता से भी आप पिन बना सकते हो। अगर आपके बैंक में जो है वर्चुअल कार्ड की सुविधा नहीं है और आधार कार्ड से पिन बनाने की सुविधा नहीं है तो एटीएम कार्ड से आप यूपीआई पिन बना लीजिए एक बार, और पिन बनाने के बाद में आप उसको ब्लॉक कर दीजिए।
और ब्लॉक होने के बाद में आपका यूपीआई पिन जो है बरकरार काम करेगा, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो इस तरह आप जो है एटीएम कार्ड के चार्ज से बच सकते हो, अन्यथा आपसे जो है annual charge लिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपके जो डाउट हैं एटीएम कार्ड के चार्ज को लेकर वो क्लियर हो गए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएँ। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।